हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई चैनल, मैं एक गल्सी स्वेटर टॉप बना रही हूँ, मैंने इस स्वेटर टॉप के बैक पार्ट, फ्रंट पार्ट अब बाजु के बॉर्डर से लेके, आर्मोहल की खटाई तक के, सारे वीडियो आपके साथ सेल किया है, आप ये वीडियो अब हम ये चारों पार्टों को एक साथ जोइंट करके बनाएंगे, और यहां से हमने दूसरी ओल, यूज करेंगे, जो हमने नीचे ये बॉर्डर पे लगा रिखिये है, उपर से हम इसी ओल से बनाएंगे, पहले हम इसका फ्रंट पार्ट ले लेंगे, फ्रंट पार्ट को ये उल्टी तरफ से हम इसमें ये धागा जोइंट कर लेते हैं, पहले हम इसमें उल्टा उल्टा बना लेंगे, झाम, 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 तर हम इसमें उल्टा बेंगे, लेंगे क्कोल्ट है, जर लेंगे क्ष्सित से गीनियो갈े, लेंगे क्anka,र्ट, ये लेंगे क्छियोग व्यूट, यह प्रेंट पार्ट के हमारे फंदे यह उल्टे उल्टे मैंने इस सलाई में ले लिए हैं अब यह हमारे बाज्य हुए है अब हम इसको इसके साइं जोइंट कर लेंगे इस तरीके से इसको जोड़ने कर लेंगे इसके साथ झाल न जोड़ने डाकी बलत dwar लेंगे हम झाल जै पलत लेंगे इसको जोड़ने हो से अटत कर लेंगे ज्सक्षक्तॉ स्वारा लॉभर? क्षक्तॉ झांट टोड़ JA? कि इसको भी हम पूरी सलाई उल्टा उल्टा यह से इसमें उतार लेंगे यह मुझे प्रंट पार्ट के साथ बाजू को जोड़ लिया है अब हम इसका बैक पार्ट जोड़ेंगे इसको भी हम उल्टा उल्टा बना के यह बाजू के साथ चोड़ लेंगे इस तरीके से यह पूरी उल्टा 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 बना लेंगे यह हमने बैक पार्ट भी इसमें जोड़ दिया है उल्टा उल्टा बना लिया है अब इसका यह बाजू का हो गया दूसरा इसको भी हम इसके साथ चोड़ लेंगे अब इस तरीके से इस पार्ट के साथ चोड़ देंगे तो टाउल्टा बना लेंगे पूरी सलाई अब बना दे अब बना लेँ यह हमने दूसरी वाजू को भी इसमें जोइंट कर दिया है मैंने सारे फंदों को एक ही बड़ी सलाई में डाल दिये हैं यह अब इसको एक साथ बनाएंगे हम सीवी तरफ से आगे अब ध्यान से देखिए यह पहरी सलाई तीन फंदे उल्टे बनाएंगे तीन फंदे उल्टे और फिर तीन फंदे सीधे बनाएंगे धागे की तरफ करेंगे तीन फंदे सीधे बना लिए तीन उल्टे बना लिए तीन उल्टे बना लिए तीन सीधे बना लिए फिर थागा अपनी तरफ फिर तीन फंदे उल्टे फिर थागा आगे की तरफ करेंगे के पूरी सलाएं मैं ऐसी गंप्लीट करनी है तीन फंदे तीन सीधी करते हैं अगर ये लास्ट के हमारे तीन खंदे हम सीधी बना लेंगे ये हमारी फुरी सलाई कंप्लीट होगी है सीधी तरफ से तीन खंदे उल्टे तीन खंदे सीधे ये हमने बना लिए हैं अब आगे हम दूसरी सलाई उल्टी तरफ इसमें हमको जो खंदा जैसा दिख रहा है उसको वैसा बना लेंगे जो इस तरफ जो यहां पर सीधी सलाई में सीधे फंदे थे वो यहां उल्टे है उनको उल्टे बना लेंगे और जो सीधी सलाई में उल्टे फंदे थे वो इस तरफ सीधे हैं उनको सीधे बना लेंगे तो जो खंदा हमको जैसा दिख रहा है उसे वैसा बना लेंगे ला लेंगे ये पूरी सलाई है मैं ऐसी कम्प्लीट कर लेंगे अखरी के तीन बंदे सीधे बना लिए ये अखरी के तीन बंदे सीधे बना लिए पूरी सलाई कम्प्लीट हो गई तीन बंदे बना लिए हमने इस तरफ हमारे सीधे बना लिए हमने यहां उल्टी साइड से बनाए और जो सीधे बना लिए सीय ठोर्ट जो से बनाली जो कि सीधे भंदें हमने यहां उल्टे में और उल्टे मेंगों को पिक्षी स्यक्री भंद दुरी सब Diesel कर ले दीन मुंट्सी दे करके क एब हमें छैसलाई एस बनानी सुधिक करके हमें 6 सलाई ऐसी बनाते जानी है यह 6 सलाई हम कम्प्रीट कर लेते हैं जो सीधी साइट से उल्टे फन्दे हैं उनको हम उल्टी साइट से सीधे बनाएंगे जो सीधी साइट से उल्टे फन्दे हैं उनको हम उल्टी साइट से उल्टे पनाने हैं और उल्टी साइट से जो फन्दा में जैसे दिख रहा है तो ऐसी बनाना है जो यहां से सीधे से उल्टा है तो इस तरफ हमारा सीधा बन जाएगा, जो यहां सीधा है वो इस तरफ उल्टी साइड से उल्टा बन जाएगा, ऐसी हमें 6 लाय और कम्प्रीट कर लिए यह हमने 6 लाय कम्प्रीट कर लिए तीन उल्टी, तीन सीधी, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधी बनाके, तीन सलाई सीधी साइड से, तीन सलाई उल्टी साइड से, 6 सलाई हमरे कम्प्रीट हो गई अब देखे फ्रेंड अब हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे सीधी साइट से एक फंदा उल्टा और जो ये दो फंदे उल्टे हैं इनका हम एक करेंगे ये दो फंदों का एक करेंगे हमारे दो फंदे उल्टे हो गए तीन फंदे थे तीन के हमने दो फंदे उल्टे और तीन फंदे हम सीधे ही बना लेंगे एक दो तीन फंदे सीधे एक फंदा उल्टा और इस दो उल्टे फंदोगा एक फंदा कर लिया इस तरीके से फिर तीन फंदे सीधे तीन फंदे सीधे हमारे सीधे ही बनाएंगे और उल्टे फंदों को हम पहले एक फंदा बना लेंगे फिर दो फंदे उल्टे जो हैं इनका हम दो फंदों का एक फंदा कर लेंगे पूरी सलाई हम ऐसी ही बनाएंगे तीन फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा और उल्टे दो फंदों का एक फंदा पूरी सलाई को हम इसी तरीके से कम्प्लीट कर लेते हैं एक फंदा उल्टा और दो उल्टे फंदों का एक फंदा करके हमारे तीन फंदे उल्टे थे तीन फंदों को हमने दो में कर लिया और तीन सीधे फंदे सीधे ही हैं तीन उल्टे फंदों को हमने दो उल्टे फंदे बना दिया, तीन का दो कर दिया, पूरी सलाई हम ऐसे कम्प्रेट कर लेते हैं, बनाजटी की तीन सीधे फंदे होगे, हमारी सीधे सीधे से स्लाई कम्प्लेट होगी है, इसमें हमने जो तीन फंदे सीधे थे उनको बनाया और उल्टे फंदों को तीन का दो कर दिया अब उल्टी साइट से जो फंदा जैसे है वैसी बनाना है यह जो हमारी सीधी साइट से तीन फंदे सीधे थे इनको अब हम यहां से उल्टा बनाएंगे तीन फंदे उल्टे तीन फंदे उल्टे बना लिए और जो हमने यहां पर यह तीन फंदों के दो उल्टे फंदे बनाए थे सीधी साइट से अब उल्टी साइट से हम उनको दो सीधे फंदे बनाएंगे यह दो सीधे होगे तीन पंदे उल्टे होगे तीन बना लिए दो फंदे सीधे तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे अब हम पूरी सलाई ऐसे ही कम्प्रीट कर लेते हैं तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे करके पूरी सलाई को ऐसे ही कम्प्रीट कर लेते हैं दो फंदे सीधे तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे तीन फंदे उल्टे ये लास्ट के दो फंदे सीधे बना लेंगे ये हमारी उल्टी साइट से सलाई कम्प्रीट हो गई ये हम सीधी साइट से आ गए हैं अब हम छे फंदे ऐसी बना लेंगे दो फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे का हम ऐसी छे सलाई ऐसी बना लेंगे सीधी साइट से हमारे तीन फंदे सीधे आएंगे दो फंदे उल्टे आएंगे और उल्टी साइट से हमारे तीन फंदे सीधे तीन फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे आएंगे उल्टी साइट से दो फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे उल्टी साइट से सीधी साइट से तीन फंदे सीधे और दो फंदे उटे एक पहले दो फंदे हमने उटे बना लिए सीधी साइट से अब तीन फंदे सीधे बनाएंगे ऐसी करके हम 6 लाई कंप्लीट कर लेते हैं झाल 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 कर दो करूंगा है यह हमारे यहां पर फंदे सारे बंद हो गए है लास्टिक है थंदे दोपाई कर लिया क्या शोपाई दो लास्टिक है क्या प्या है तब हम इसको सिल लेंगे देखे फैंस अब हम इसको पुरा जोड़ लेंगे ऐसे इस तरीके से यह हमारा गलाबन के तयार हो गया है और यह यह से बाजू इस तरीके से यह हम इसको अभी जोड़ा नहीं है अब हम इसको जोड़ लेंगे यह देखे फैंस इस तरीके से अब हम इसको फैर लेंगे और यह हमारा जोड़ स्वेटर टॉप तयार हो गया आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक और सस्क्राइब कीजेगा थैंक यू